अध्याय को देखेंगे। Hare Krishna. तो चलिए मंगलाचरण कर लेते हैं। सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम छठा अध्याय देखने वाले हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सह गणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सह गणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे Krishna करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत श्री राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषाय शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री Krishna चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Rama Hare Hare. Hare Krishna सभी को।
सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम छठा अध्याय देखने जा रहे हैं, ध्यान योग। हम्म, तो इसमें ऐसी क्रियाएं बताएंगे भगवान जिससे हम मन पर पूरी तरह से कंट्रोल पा सकते हैं, लेकिन वो क्रियाएं क्या-क्या है वो हम देखेंगे। ठीक है, ध्यान योग। तो इसकी शुरुआत भगवान कर रहे हैं। <clears throat> श्री भगवान उवाच अनाश्रितः कर्म फलम कार्यं कर्म करोति यः स सन्न्यासी च योगी च न निरग्निर्न च क्रियः। श्री भगवान ने कहा, जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रति अनासक्त है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वही सन्यासी और असली योगी है। ठीक है, तो कर्म फल के प्रति अनासक्त रहना है और अपने कर्तव्यों का पालन करना है। कर्तव्यों के प्रति हमने विमुख नहीं होना है कि हम भाग गए कर्तव्यों से डर के, अरे कौन इतने सारे काम करे, है ना, बच्चों के लिए पैसे कमाना और घर को देखभाल करना और ये और वो, है ना, कितने सारे कर्तव्य होते हैं जीवन में। माँ बाप के प्रति कर्तव्य है, समाज के प्रति कर्तव्य, परिवार के प्रति कर्तव्य है, बहुत सारे कर्तव्यों की लिस्ट तो बहुत है। तो ऐसे कई लोग होते हैं जो इन सब का पालन नहीं करते, भाग जाते हैं, है ना, और मतलब अध्यात्म के नाम से भाग जाते हैं एक्चुअली कि कौन कर्तव्य का पालन करे, चलो अपन कहीं और चलते हैं और अपना आराम से अलग रहते हैं, है ना। ये भगोड़ी वृत्ति हो गई, ये तो योग्य नहीं। भगवान तो कभी नहीं बोलते कि अपने कर्तव्य से भाग जाओ, अपना कर्तव्य तो करना ही है हमें और बहुत अच्छी तरह से करना है, लेकिन कैसे होकर, कोई भी कर्म करते हुए कर्म फल के प्रति हमने आसक्ति नहीं रखनी है। हम्म, कर्म तो बहुत अच्छे से करना है, लेकिन उसका क्या फल मिलेगा उसके प्रति हमने पूरी तरह से अनासक्त होने की कोशिश करना चाहिए। तो ऐसा ही व्यक्ति सन्यासी है और असली योगी है। वह नहीं जो न तो अग्नि जलाता है और न कर्म करता है। अग्नि जलाना यानी क्या? अग्नि जलाने में बहुत सारे अर्थ निहित है। जैसे अग्नि काहे के लिए चाहिए हमको, कोई भी कर्म करने के लिए, खाना पकाना है तो अग्नि चाहिए, है ना, कोई फैक्ट्री चलती है तो अग्नि चाहिए, कहीं वाहन मतलब इससे रिलेटेड वाहन जो कंबस्चन से रिलेटेड कोई भी वाहन, पेट्रोलियम है, कुछ भी है, डीजल है, तो उसमें भी अग्नि चाहिए। अनेक जगह पर अग्नि का तो प्रयोग हर जगह पर होता ही है, है ना। तो अग्नि जलाना यानी क्या कि भौतिक जगत के कार्य कार्यों में उलझे रहना। हम्म, तो वह नहीं जो न तो अग्नि जलाता है और न कर्म करता है, उसको भगवान सन्यासी और योगी नहीं बोल रहे हैं। कुछ किसको बोल रहे हैं? जो अपने कर्म फल के प्रति अनासक्त है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वह असली सन्यासी है। हम्म, तो इस अध्याय में भगवान हमें अष्टांग योग पद्धति के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो कभी-कभी सन्यासी सोचते हैं कि उन्हें सारे कार्यों से मुक्ति मिल गई, अतः वे अग्निहोत्र यज्ञ करना बंद कर देते हैं, लेकिन वस्तुतः वे स्वार्थी है, क्योंकि उनका लक्ष्य निराकार ब्रह्म से तादात्म्य स्थापित करना होता है। ऐसी इच्छा भौतिक इच्छा से तो श्रेष्ठ है, किंतु यह स्वार्थ से रहित नहीं होती। इसी प्रकार जो योगी समस्त कर्म बंद कर, करके अर्ध उन्मीलित नेत्रों से योगाभ्यास करता है, वह भी आत्मतुष्टि की इच्छा से पूरित होता है। किंतु krishna भावना भावित व्यक्ति बिना किसी स्वार्थ के पूर्ण ब्रह्म की तुष्टि के लिए कर्म करता है, ठीक है। तो ये अंतर बताए हैं prabhupada जी ने यहाँ पर, श्रीला prabhupada की जय। तो ये निराकार ब्रह्म के प्रति आकृष्ट होने वाले या फिर <clears throat> योगी लोग जो योगाभ्यास करते हैं, लेकिन वो भी आत्मतुष्टि के लिए। लेकिन krishna भावना भावित व्यक्ति केवल अपने लिए नहीं कार्य करता, वह सभी के लिए कार्य करता है, तो इसलिए वो बहुत श्रेष्ठ हो जाता है। वो बिना किसी स्वार्थ के पूर्ण ब्रह्म की तुष्टि के लिए कर्म करता है, और पूर्ण ब्रह्म में सारे जीव भी आते हैं, है ना। सारे जीव किसमें हैं? सारे जीव भगवान के अंश है। तो केवल अपने स्वार्थ के लिए कि चलो मुझे तो मुक्ति मिल जाए, इस प्रकार की भावना नहीं रहती krishna भावना भावित व्यक्ति में। उसको चाहिए कि सभी लोगों का उद्धार हो जाए। जैसे prabhupada जी, prabhupada जी तो इतने महान भक्त थे, उनका तो उद्धार कब का हो चुका, उनको तो मुक्ति मिल गई, लेकिन फिर भी इतने कष्ट सहन करके अमेरिका जा करके इतने कष्ट सहन किए उन्होंने कि वो पढ़ते हैं तो हमको बहुत खराब लगता है कि देखिए वे एक व्यक्ति है जिन्होंने हमारे उद्धार के लिए इतने कष्ट किए, इतना सारा साहित्य निर्माण किया, जिसको बस रेडीली हमको बस रेडीमेड दिया हुआ है सब कुछ ज्ञान, पढ़ना भर है हमको, है ना। तो ऐसे होता है krishna भावना भावित व्यक्ति, वो पूर्ण ब्रह्म की तुष्टि के लिए काम करता है, यानी सारे ही जीवों जीवों के उद्धार के लिए काम करता है। तो यहाँ पर एक बहुत सुंदर चैतन्य महाप्रभु ने लिखा हुआ ये शिक्षाष्टकम है, उसका एक श्लोक उद्धृत किया है prabhupada जी ने। न धनम न जनम न सुंदरीम कवितां वा जगदीश कामये, मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात् भक्तिर अहेतुकी त्वयि। हे सर्वशक्तिमान प्रभु, मुझे न तो धन संग्रह की कामना है, न मैं सुंदर स्त्रियों के साथ रमण करने का अभिलाषी हूँ, न ही मुझे अनुयायी अनुयायियों की कामना है। मैं तो जन्म जन्मांतर आपकी प्रेमा भक्ति की अहेतुकी कृपा का ही अभिलाषी हूँ। हम्म?
इस प्रकार उसकी मनोवृत्ति होती है। हाँ, और वो जानते हैं कि प्रेमा भक्ति भगवान की कैसे मिल सकती है कि उनके, उनके सारे जो जीव जो है उनका भी उद्धार जब करेंगे तब भगवान अपने आप हमसे प्रसन्न हो जाते हैं कि ये केवल स्वार्थ गति में ही विष्णु नहीं है, स्वार्थ गति नहीं चाहिए उसको, उसको चाहिए सभी का उद्धार। तो ऐसा व्यक्ति krishna भावना भावित होता है। हम्म? यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विद्धि पांडव, न ह्य संन्यस्त संकल्पो योगी भवति कश्चन। हे पांडुपुत्र, जिसे संन्यास कहते हैं उसे ही तुम योग अर्थात परब्रह्म से युक्त होना जानो, क्योंकि इंद्रिय तृप्ति के लिए इच्छा को त्यागे बिना कोई कभी योगी नहीं हो सकता। हम्म तो यहाँ पर बताया है कि वास्तविक संन्यास योग या भक्ति का अर्थ है जीवात्मा अपनी स्वाभाविक स्थिति को जाने और तदनुसार कर्म करे। वास्तविक संन्यास है। हाँ, कि वास्तविक संन्यास क्या है, हमारी नित्य स्थिति को जानना चाहिए। हमारी नित्य स्थिति है हम परमेश्वर के अंश है, हम परमेश्वर के नित्य दास है। ये जान करके आ, उस और प्रगति करने को देखना ही एक्चुअल संन्यास योग है या एक्चुअल भक्ति योग है। संन्यास योग, भक्ति योग, बुद्धि योग, ये सब टर्मिनोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल की है prabhupada जी ने, लेकिन और krishna भावना भवित है ना, ये सारे आप लोग मतलब ये समझिए कि ये सारे एक ही है। वास्तविक संन्यास, केवल संन्यास नहीं बोला है, संन्यास योग बोला है। वास्तविक संन्यास योग या भक्ति ये क्या है, यानी krishna भावना भावित होकर कर्म करना, ये क्या है कि हमारी वास्तविक परिस्थिति को जानना, पूरी तरह से जानना कि हम क्या है, आत्मा है, और आ, हमारे कंट्रोलर कौन है या हमारे सबसे हितैषी मित्र कौन है, परमात्मा है जो हमारे हृदय में स्थित है। और ये भौतिक जगत क्या है, उनसे हमारा रिश्ता क्या है, परमेश्वर के साथ हमारा रिश्ता क्या है, ये सब जानना और उसके अनुसार परमेश्वर के पास जाने के लिए, परम धाम जाने के लिए प्रयत्न होना, प्रयत्नशील होना और उसके अनुसार कर्म करना, ठीक है ना। तो ये वास्तविक संन्यास योग या भक्ति योग है। हाँ, तो जीवात्मा क्या है? जीवात्मा देखिए भगवान की तीन प्रमुख शक्तियां हैं, बहुत सारी शक्तियां हैं, अनंत शक्तियां हैं, लेकिन ये तीन को हम कंसिडर करेंगे तो एक है अंतरंगा शक्ति, दूसरी है बहिरंगा शक्ति और तीसरी है तटस्था शक्ति। ठीक है, तो अंतरंगा शक्ति से निर्मित हमारी ये आत्मा है। सारी जीवात्मा आत्मा स्वरूप में जो है वो है अंतरंगा शक्ति से निर्मित। ये भौतिक प्रकृति जो है वो बहिरंगा शक्ति से निर्मित है। तो जीव जो है वो अंतरंगा और बहिरंगा शक्ति का कॉम्बिनेशन है, है ना। अंदर से तो हम आत्मा है, लेकिन बाहर से ये भौतिक आवरण से हम बद्ध हैं, तो इसलिए हम तटस्था शक्ति में आते हैं। हम्म, इस तरफ भी जा सकते, उस तरफ भी जा सकते। जैसे कोई कंपाउंड वॉल पर बैठा है व्यक्ति, तो वो एक तरफ भी, लेफ्ट साइड भी उतर सकता, राइट साइड भी उतर सकता है ना, कहीं भी जाने के लिए वो फ्री है, फ्रीडम है उसको, है ना। वैसे ही इस तटस्था शक्ति द्वारा निर्मित इस जीवात्मा को फ्रीडम है कि वो अंतरंगा शक्ति की ओर जाए, आध्यात्मिक शक्ति की ओर, या फिर बहिरंगा शक्ति से आकृष्ट होकर माया की ओर आकृष्ट हो जाए और इसी भौतिक जगत में रहे। ये फ्रीडम है हमको, है ना। तो इस फ्रीडम का हम कैसे उपयोग करते हैं उस पर डिपेंड करता कि हम कहाँ जाएंगे। हाँ? क्या हम आध्यात्मिक जगत में जाएंगे, परम धाम को जाएंगे, या फिर हम इसी भौतिक जगत में जन्म मृत्यु के चक्कर में बस पड़े रहेंगे, है ना। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, बस इसी में लगे रहेंगे, पता नहीं कितने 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 जन्मों तक। हम्म तो जब तक वह माया के वशीभूत होता है तो वह बद्ध हो जाता है। माया के वश में आया यानी तीनों गुणों से वो बंध गया, बद्ध हो जाता है। किंतु जब वह krishna भावना भावित रहता है, अर्थात आध्यात्मिक शक्ति में सजग रहता है, तो वह अपनी सहज स्थिति में होता है। हमारी सहज स्थिति है जो हमको प्रेममय ईश्वर से, परमेश्वर से जोड़े रखती है, है ना। तब वो हमारी सहज स्थिति है। तो जब भी हम कभी-कभी हम कुछ क्षण के लिए ही सही वाकई में krishna भावना भावित महसूस करते हैं अपने आप को, तो उस क्षणिक आनंद में हम जानते हैं कि हम एकदम परमेश्वर से जुड़ गए हैं। लेकिन दिन भर वो मेंटेन करना हम लोगों के लिए बहुत कठिन है। ये माया ऐसी है कि हमको जकड़े रखती है। लेकिन कभी-कभी कुछ क्षण ऐसा हम महसूस करते हैं, तो वही क्षण जो है उसको पूरे जीवन के लिए एक्सटेंड करना, यह है पूर्ण krishna भावना भावित होना, है ना। वही क्षण को एक्सपैंड करना है हमको, उसी क्षण को, ठीक है। तो इस प्रकार वो अपनी सहज स्थिति में रहता है। इस प्रकार जब मनुष्य पूर्ण ज्ञान में होता है तो वह समस्त इंद्रिय तृप्ति को त्याग देता है, अर्थात समस्त इंद्रिय तृप्ति के कार्यकलापों का परित्याग कर देता है। इसका अभ्यास योगी करते हैं जो इंद्रियों को भौतिक आसक्ति से रोकते हैं, ठीक है। तो अब योगी लोग क्या करते हैं और krishna भावना भावित लोग क्या करते हैं, इसमें क्या अंतर है। योगी लोग क्या करते हैं, इंद्रियों को कंट्रोल में लाना है और फिर मन में केंद्रित करना है, है ना, मन पर केंद्रित करना पूरा ध्यान, लेकिन वो बड़ा कठिन है। हम्म, krishna भावना भावित क्या करते हैं लोग, वो पूरे अपनी इंद्रियों को समर्पित करते हैं krishna के लिए, सारे कर्मों को समर्पित करते हैं, जो भी कार्य करेंगे krishna के लिए, तो बाकी जगह से उसके यानी इंद्रिय विषयों की तरफ की आसक्ति जो है, आकर्षण जो है, वो अपने आप ही कम होते जाता है, धीरे धीरे खत्म हो जाता है, है ना। तो ये दो क्रियाओं में अंतर है, है ना। योगी लोग पहले इंद्रियों को खींचने को देखते हैं, इंद्रिय विषयों से खींचने को देखते हैं, लेकिन वो मन जो है बड़ा ही प्रबल है, वो कुछ आपको शांत नहीं बैठने देगा, वो यहाँ वहां भागेगा ही। तो ये क्रिया, इंद्रियों को इंद्रिय विषयों से खींचने की क्रिया जो है वो भी अच्छी क्रिया है, किंतु कठिन है। हाँ, लेकिन krishna भावना भावित जो है ये कार्य ही बड़ा सुखकर है। और जब हम krishna के लिए कर्म करते जाते हैं, करते जाते करते जाते, अपने आप बाकी सब चीजों से हम अनासक्त होते जाते हैं। तो कौन सी क्रिया अच्छी है? krishna भावना भावित क्रियाएं सारी बहुत अच्छी है, सुखकारक है, मन को प्रसन्न करने वाली है, आह्लाददायक है और सबके हितों की भी है, है ना। फिर आगे देखते हैं हम, आरुरुक्षोर्मुनिर्योगम कर्म कारणमुच्यते योगारूढ़स्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते। अष्टांग योग के नव साधक के लिए कर्म साधन कहलाता है और योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कार्यकलापों का परित्याग ही साधन कहा जाता है। तो ये साधन है, दो प्रकार के साधन है, है ना। तो अष्टांग योग जो बहुत सारी क्रियाएं हम देखने वाले हैं, तो जो नया नया इसमें आया है, आ, मतलब आध्यात्मिक जगत में प्रवेश करना चाह रहा है, उसके लिए ये योग साधना ये साधन है, है ना। जैसे एक पहाड़ पर चढ़ने के लिए ये सीढ़ी एक साधन है, है ना। ऊंचाई पर जाने के लिए सीढ़ी एक साधन है। लेकिन योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कार्य कलापों का परित्याग ही साधन कहा जाता है। यानी एक बार वो उस लेवल पर पहुंच गया जहां पर उसको जाना है, वहां पर जाने के बाद फिर सब कुछ छोड़ देना ही उसका अपने आप साधन हो जाता है, है ना। तो ये बहुत सुंदर श्लोक है कि अष्टांग योग में नव साधक के लिए कर्म साधन है, लेकिन जब वो उस स्थिति पर पहुंच गया, योग सिद्ध हो गया, है ना, योग सिद्ध हो गया, तब उसके लिए सभी भौतिक कार्यकलापों का परित्याग यही साधन हो गया, ठीक है ना। तो ये दो पहलू है नव साधक के लिए और योग सिद्ध पुरुष के लिए। आगे हम देखते हैं, यदा हिनेन्द्रियार्थेषु न कर्मस्वनुषज्जते सर्वसंकल्प संन्यासी योगारूढ़स्तदोच्यते।
जब कोई पुरुष समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग करके न तो इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करता है और न सकाम कर्मों में प्रवृत्त होता है, तो वह योगारूढ़ कहलाता है, यानी योग सिद्ध हो जाता है वो। जब कब हो जाता है वो? जब समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग कर दिया है ना, और कोई भी इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य नहीं करेगा वो, और मतलब सकाम कर्म, इंद्रिय तृप्ति के लिए हम सकाम कर्म करते हैं, है ना, तो दोनों पैरेलल ही शब्द है। न तो इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करता है और न सकाम कर्मों में प्रवृत्त होता है, उसको हम योगारूढ़ यानी योग सिद्ध यानी योगी कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर हम तात्पर्य में थोड़ा सा पढ़ेंगे। जब मनुष्य भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में पूरी तरह लगा रहता है तो वह अपने आप में प्रसन्न रहता है और इस तरह वह इंद्रिय तृप्ति या सकाम कर्म में प्रवृत्त नहीं होता। अन्यथा इंद्रिय तृप्ति में लगना ही पड़ता है, क्योंकि कर्म किए बिना कोई रह नहीं सकता। बिना krishna भावनामृत के मनुष्य सदैव स्वार्थ में तत्पर रहता है, krishna, किंतु krishna भावना भावित व्यक्ति krishna की प्रसन्नता के लिए ही सब कुछ करता है, फलतः वह इंद्रिय तृप्ति से पूरी तरह विरक्त होता है। तो krishna भावना भावित व्यक्ति की ये खासियत है कि उसके सारे सारे कार्य जो है वो krishna की तृप्ति के लिए है, krishna को प्रसन्न करने के लिए है, है ना। तब वो जब वैसे ही कार्यों में वो उलझा रहेगा तो खुद के लिए वो सोचेगा ही नहीं, खुद की इंद्रिय तृप्ति के लिए सोचेगा भी नहीं, है ना। वो अपना बाकी सभी चीजों से अनासक्त हो जाएगा, है ना। जिसे ऐसी अनुभूति प्राप्त नहीं है उसे चाहिए कि भौतिक इच्छाओं से बचे। ऐसी अनुभूति यानी जो krishna भावना भावित नहीं है तो उसके लिए क्या करना चाहिए? ऐसी अनुभूति प्राप्त नहीं है उसे चाहिए कि भौतिक इच्छाओं से बचे रहने का वह यंत्रवत प्रयास करे, तभी वह योग की सीढ़ी से ऊपर पहुंच सकता है। तो इसके जो krishna भावना भावित नहीं है व्यक्ति, यानी जो भक्ति में लीन नहीं है, उसको क्या करना पड़ता है? प्रयास करना पड़ता है, है ना। krishna भावना भावित व्यक्ति के लिए वो ऑटोमेटिकली हो जाता है, लेकिन जो krishna भावना भावित नहीं है, भक्त नहीं है, उसके लिए प्रयास करना पड़ता है कि सब भौतिक इच्छाओं से दूर रहे। तो फिर वो क्या करेगा? जंगल में जाकर रहेगा, ना वहां मूवी देखने का लालच है, ना वहां मुझे घूमने घामने का लालच है। जंगल में जाकर मतलब एकांत में जाकर रहने की इच्छा करेगा। यंत्रवत उसको प्रयास करना पड़ेगा कि नहीं मुझे ये नहीं करना, नहीं मुझे ये नहीं करना, है ना। तो वो उसको बहुत प्रयास करने पड़ते हैं, तब वो जाकर कहीं ऊपर चढ़ सकता है, मतलब प्रगति कर सकता है। अब ये दो श्लोक पांच और छह नंबर के बड़े ही सुंदर श्लोक हैं। हाँ? उद्धरेदात्मनात्मानं नात्मानम् अवसादयेत् आत्मैव हि आत्मनो बंधुर् आत्मैव रिपुरात्मनः। मनुष्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उद्धार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे। यह मन बद्ध जीव का मित्र भी है और शत्रु भी है। तो हमने तो बहुत बार अनुभव कर चुके हैं हम लोग, है ना, आप भी और मैं भी। आज थोड़ा सा याद करिए कि कैसे ये कभी-कभी मित्र बन जाता है और कैसे ये कभी-कभी शत्रु बन जाता है हमारा। हम्म, तो उद्धार करने के लिए मन की सहायता लेनी है। अब मन सहायता कब करेगा? जब वह मित्र है, नहीं तो क्यों सहायता करेगा, है ना। तो मनुष्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उद्धार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे। यह मन बद्ध जीव का मित्र भी है और शत्रु भी है। हाँ, तो आ, मन शत्रु कब होता है? जब देखिए, जैसे कभी बहुत अच्छे से सब वातावरण अच्छा है, मन प्रसन्न है, ये वो, लेकिन कोई एक आध व्यक्ति ऐसे सामने दिख जाता है जिससे आपका बहुत झगड़ा हो चुका है पांच साल पहले, लेकिन अकस्मात वो दिख जाता है और आपकी सारी स्मृति वो जागृत हो जाती है। अरे ये व्यक्ति के साथ मैंने पांच साल पूर्व पहले कितना झगड़ा किया था, क्या उसको सुनाया था, उसने कैसी नीच हरकतें की थी और मैंने क्या उसको डांट लगाई थी। बस ये मन में विचार भर आने दो, आपका देखो सब मन की शांति जो है ढल जाएगी, है ना। आप उस समय में पहुंच जाओगे और फिर याद करोगे कैसे उसने मेरे साथ मिसबिहेव किया था और मेरे को कैसा गुस्सा आया था और मैं कैसे तमतमा के मैंने उसको डांट लगाई थी। बस ये मन में विचार भर आ जाए, आपकी शांति खत्म। हाँ, तो ये क्या हुआ? ये मन के द्वारा ही मन को उत्पीड़न करना हो गया, है ना। क्या जरूरत है हमको पांच साल पहले की चीजों को याद करने की, लेकिन मन है ही ऐसा। बस एक क्षणिक उस व्यक्ति का हमको झलक भर दिख गई या उसकी कोई याद भर आ गई और हमको लेकर गया वो इतने पुराने समय में और इतने कटु प्रसंग में, अपनी शांति खत्म। इस प्रकार वो शत्रु बन जाता है। और कभी-कभी मित्र भी है, है ना। जब वो आ, हमारे साथ रहता है, प्रसन्नता पूर्वक हमारा साथ देता है हमारा मन, तब वो हमारा मित्र भी बन जाता है। लेकिन ये हमारे हाथ में नहीं होता कि वो कब शत्रु है कब मित्र है। कब नहीं होता? जब वो हमारे वश में ही नहीं है। हाँ, वश में होने के बाद तो हम उसको सदैव मित्र बना के रख सकते हैं, है ना। जैसे हमने लेवल वन में भी देखा था, जैसे आग का उदाहरण है। आग अगर हमारे कंट्रोल में है तो वो अग्नि हमको बहुत फायदा कर म-, मतलब बहुत सहायता कर सकती है, है ना। वो हमारे घर का चूल्हा जला सकती है, खाना पका सकती है वो अग्नि, या, अ, इंजन चला सकती है तो ट्रेन्स चलती है, या एरोप्लेन्स चलते हैं, है ना, रॉकेट्स चलते हैं अग्नि की सहायता से। कब तक चलते हैं? जब तक वो कंट्रोल में है। और वही अग्नि अगर, अ, दावानल बन के एकदम जंगल में आग लगा दे, प्रचंड मात्रा में आग लगाते तो त्राही त्राही मचा देती है, है ना, त्राही त्राही मचा देती है बिल्कुल। तो है तो अग्नि एक ही, लेकिन वो तब तक मित्र है जब तक वो कंट्रोल में है, और जैसे ही कंट्रोल से बाहर हो गई तो वो हमारी बहुत शत-, बड़ी शत्रु बन जाती है अग्नि। वैसे ही मन का है, है ना। तो मन को हमको कंट्रोल में करके रखना है। फिर आगा, अगला श्लोक आता है, बंधुरात्मात्मनस्तस्य येनात्मैवात्मना जितः अनात्मनस्तु शत्रुत्वे वर्तेतात्मैव शत्रुवत। जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सर्वश्रेष्ठ मित्र है, किंतु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रु बना रहेगा। हम्म, तो मन शत्रु भी है और मन मित्र भी है, उसको हमको मित्र बना के रखना है। कितना कठिन है अगर वो शत्रु बना रहे तो उसके साथ तो हमको पूरा जीवन निकालना है, दिन रात रहना है, एक क्षण भी ऐसा नहीं है कि हम मन को अलग छोड़ दे और अलग बैठे, है ना, वो तो हमारे साथ ही रहना है। तो शत्रु के साथ रहना तो बड़ा कठिन है, हाँ, मित्र के साथ रहना बड़ा आनंददायक है, तो उसको हमको मित्र बनाना है। हाँ, तो अष्टांग योग के अभ्यास का प्रयोजन मन को वश में करना है, जिससे मानवीय लक्ष्य प्राप्त करने में वह मित्र बना रहे। तो अष्टांग योग का उद्देश्य ही ये है कि मन को कंट्रोल में लाना। हम्म, मन को वश में किए बिना योगाभ्यास करना मात्र समय को नष्ट करना है। जो अपने मन को वश में नहीं कर सकता वह सतत अपने परम शत्रु के साथ निवास करता है और इस तरह उसका जीवन तथा लक्ष्य दोनों ही नष्ट हो जाते हैं। ठीक है ना। तो अष्टांग योग का लक्ष्य क्या है? मन को जीतना। हम्म। जितात्मनः प्रशान्तस्य परमात्मा समाहितः शीतोष्ण सुख दुखेषु तथा मानापमानयोः। जिसने मन को जीत लिया है उसने पहले ही परमात्मा को प्राप्त कर लिया, क्योंकि उसने शांति प्राप्त कर ली है। ऐसे पुरुष के लिए सुख दुख, सर्दी गर्मी एवं मान अपमान एक से हैं। तो मन को जीतना यानी सब कुछ अपने प्रा-, प्राप्त कर लिया है ना। कैसे? परमात्मा को प्राप्त कर लिया, क्योंकि शांति मिल गई है ना। शांत हृदय में परमात्मा, मतलब परमात्मा तो हमेशा रहते हैं, लेकिन शांत हृदय में उनकी हम अनुभूति कर सकते हैं। और ऐसे समय में हमको बाकी ये स-, सांसारिक द्वंद्व जो है, भौतिक जगत के द्वंद्व जो है, तो उनसे हम अपने आप छुटकारा पा सकते हैं, है ना।
तो वस्तुतः प्रत्येक जीव उस भगवान की आज्ञा का पालन करने के निमित्त आया है जो जन जन के हृदय में परमात्मा रूप में स्थित है। जब मन बहिरंगा माया द्वारा विपथ कर दिया जाता है तब मनुष्य भौतिक कार्यकलापों में उलझ जाता है, है ना। Krishna बहिर्मुख हया भोग वांछा करे, निकटस्थ माया तारे झपटिया धरे। तो जब Krishna से विमुख हो जाते हैं हम, है ना, Krishna बहिर्मुख हया, Krishna से हमने अपना मुख मोड़ लिया, तब क्या हुआ, हमारे मन में भोग वांछा करने की, भोग करने की इच्छा उत्पन्न हो गई, है ना। भोग वांछा करे निकटस्थ माया तारे झपटिया धरे। तो हमारे बहुत ही निकट है ये माया, सब जगह है माया, और वो हमको झपट लेती है, झपट करके धर लेती है। तो ये क्यों होता है, माया के आगोश में क्यों चले जाते हैं? जब हम Krishna से अपना मुंह मोड़ लेते हैं, ठीक है ना। ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कूटस्थो विजितेन्द्रियः युक्त इत्युच्यते योगी समलोष्टाश्म कांचनः। वह व्यक्ति आत्म साक्षात्कार को प्राप्त तथा योगी कहलाता है जो अपने अर्जित ज्ञान तथा अनुभूति से पूर्णतया संतुष्ट रहता है। ऐसा व्यक्ति अध्यात्म को प्राप्त तथा जितेंद्रिय कहलाता है। वह सभी वस्तुओं को, चाहे वे कंकड़ हो, पत्थर हो या कि सोना, एक समान देखता है। हम्म, तो जो आत्म साक्षात्कार को प्राप्त है, हाँ, तो उसको क्या है, वो पूर्णतया आत्मा राम होता है, आत्मा में ही रममाण होता है, अत्यंत संतुष्ट रहता है। उसको बाहरी चीजों की आवश्यकता नहीं संतुष्ट के लिए, संतुष्टि प्राप्त करने के लिए वो बाहरी चीजों के उसको कोई आवश्यकता ही नहीं, वो अंदर ही अंदर अपने तुष्ट रहता है। तो फिर वो जितेंद्रिय है, अपने इंद्रियों पर अपने आप काबू पा लेता है वो। और ऐसा व्यक्ति ये सारे द्वंद्वों से दूर रहता है कि सब चीजों को वो एक समान मानता है, एक समान देखता है, है ना। तो यहाँ पर प्रभु, prabhupada जी लिखते हैं, परम सत्य की अनुभूति के बिना कोरा ज्ञान व्यर्थ होता है। भक्ति रसामृत सिंधु में कहा गया है, अतः श्री Krishna नामादि न भवेद ग्राह्यम इंद्रियै सेवोन्मुखे ही जिह्वादौ स्वयमेव स्फुरति यदा। यदि कोई भी व्यक्ति अपनी दूषित इंद्रियों के द्वारा श्री Krishna के नाम, रूप, गुण तथा लीलाओं की दिव्य प्रकृति को नहीं समझ सकता, भगवान की दिव्य सेवा से पूरित होने पर ही कोई उनके दिव्य नाम, रूप, गुण तथा लीलाओं को समझ सकता है। तो जब हम भगवान की सेवा में लग जाते हैं, भक्ति के माध्यम से, भक्तिमय सेवा कहा जाता है इसको, हिंदी में तो अपने संस्कृत में हिंदी में तो शब्द है भक्ति, लेकिन prabhupada जी ने जब ये ट्रांसलेट किया इंग्लिश में तो उसको डिवोशनल सर्विस बोला है, है ना। तो डिवोशनल सर्विस यानी भक्ति भी क्या है, भक्ति यानी भगवान की सेवा, ये भक्ति है, है ना। तो जब हम भगवान की दिव्य सेवा में लग जाते हैं तब भगवान का नाम रूप गुण लीला सब कुछ हमको समझ में आता है। केवल हम इंद्रियों के माध्यम से वो समझने जाए तो बिल्कुल नहीं समझ सकते, क्योंकि हमारी इंद्रियां सारी त्रुटिपूर्ण है, है ना। वो गलतियां करती है, वो भ्रमित होती है, है ना। फिर ऐसे चार त्रुटियां प्रमुख है सारी इंद्रियों में, सभी इंद्रियों में है, है ना। तो उन त्रुटिपूर्ण इंद्रियों के द्वारा हम भगवान को नहीं समझ सकते, उनके रूप गुण लीला इनको नहीं समझ सकते। लेकिन जब हम भक्ति में लग जाते हैं तब अपने आप सब कुछ हमको ये सारा ज्ञान सब कुछ है ना, ये अंदर से हमको प्राप्त हो जाता है, सब कुछ समझ में आ जाता है। सुहृन्मित्रारुदासीनौ मध्यस्थद्वेष बंधुषु साधुष्वपि च पापेषु समबुद्धिर्विशिष्यते। जब मनुष्य निष्कपट हितैषियों, प्रिय मित्रों, तटस्थों, मध्यस्थों, ईर्ष्यालुओं, शत्रुओं तथा मित्रों, पुण्यात्माओं एवं पापियों को समान भाव से देखता है तो वह और भी उन्नत माना जाता है। तो ये सारे पहले हमने ये देखा कि सोना और पत्थर एक दृष्टि से देखता है, यानी जड़ वस्तुओं को, सब कुछ भगवान से निर्मित है, जड़ वस्तु। अब यहाँ पर आया आ गया मन का संबंध कि हमारे ये प्रिय मित्र है, ये हमारा शत्रु है, है ना। जीवात्माओं के प्रति भी समभाव कैसे रखता है, तो चाहे कोई भी मित्र हो, तटस्थ हो या मध्यस्थ हो या ईर्ष्यालु शत्रु हो, सबको वो समभाव से देखता है। यानी जड़ वस्तुओं को भी समभाव से देखता है और ये जीवों को भी वो एक समभाव से देखने लगता है, तब वो और भी उन्नत माना जाता है। हम्म इस प्रकार प्रगति होते जाती है उसकी। योगी युञ्जीत सततम आत्मानं रहसि स्थितः एकाकी यत चित्तात्मा निराशीर परिग्रहः। योगी को चाहिए कि वह सदैव अपने शरीर, मन तथा आत्मा को परमेश्वर में लगाए, एकांत स्थान में रहे और बड़ी सावधानी के साथ अपने मन को वश में करे। उसे समस्त आकांक्षाओं तथा संग्रह भाव की इच्छाओं से मुक्त होना चाहिए। ठीक है, तो इस प्रकार उसने अपने शरीर, मन और आत्मा को परमेश्वर में रखना चाहिए, एकांत स्थान में रह, रहना चाहिए। एकांत स्थान में यानी जो ग्राम्य वार्तालाप में लगे रहते हैं लोग, उनसे थोड़ा, उनसे दूरी बनाए रखना चाहिए, है ना। भक्तों का संग करे लेकिन असंगति को त्याग दे, है ना। इसलिए एकांत, हाँ, बड़ी सावधानी से अपने मन को वश में करे और सभी आकांक्षाओं, सभी इच्छाओं का, संग्रह भाव की इच्छाओं का त्याग करना है, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ से अष्टांग योग पद्धति के बारे में प्रभु भगवान बताने जा रहे हैं। हम्म? शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरम् आसनमात्मनः नात्युच्चितं नातिनीचं चैलाजिनकुशोत्तरं तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः उपविश्यासने युज्यात् योगम आत्मविशुद्धये। योगाभ्यास के लिए योगी एकांत स्थान में जाकर भूमि पर कुशा ग्रास कुशा बिछा दे और फिर उसे मृगछाला से ढके तथा ऊपर से मुलायम वस्त्र बिछा दे। आसन न तो बहुत ऊंचा हो न बहुत नीचा, यह पवित्र स्थान में स्थित हो। योगी को चाहिए कि इस पर दृढ़तापूर्वक बैठ जाए और मन, इंद्रियों तथा कर्मों को वश में करते हुए तथा मन को एक बिंदु पर स्थिर करके हृदय को शुद्ध करने के लिए योगाभ्यास करे। हम्म तो ये देखिए अभी कैसे कैसे क्या क्या करना है ये अष्टांग योगी के योगी को अभ्यास करने के लिए, है ना। तो योगाभ्यास के लिए उसको एकांत स्थान में जाकर रहना है। एकांत स्थान तो पहले के लोग तो जंगल में जाके रहते थे, अब एकांत स्थान कैसा होगा? यहाँ तो एकांत जहाँ है वहां डर है, है ना। तो मतलब ये कठिन अवस्था है एकांत स्थान में रहना। फिर उसने क्या करना है, कुशा घास बिछा दे। कुशा नाम की एक पर्टिकुलर घास होती है, उसको पहले जमीन पर बिछाना है, उसको मृगछाला से ढांकना है, यानी हिरण के चमड़े से ढांकना है। लेकिन यहाँ पर हिंसा निहित नहीं है। ये मृगछाल कैसे ली, ली जाती है, जो मृत हो जाता है अपने आप हिरण, उसकी छाल का उपयोग करते थे योगी जन। हाँ? और ऊपर से मुलायम वस्त्र बिछा दे। तो इस प्रकार योगी ने अपना बैठने का स्थान ठीक कर लिया। फिर ये आसन ना तो बहुत ऊंचा होना चाहिए ना नीचे होना चाहिए। ऊपर रहेगा तो उसको डर लगा रहेगा, नीचे रहेगा तब भी उसको डर लगा रहेगा, कोई अटैक ना कर दे, कोई कीड़ा मकोड़ा ना आ जाए, है ना। यह पवित्र स्थान में स्थित हो, जैसे कि हमारे तीर्थ स्थल होते हैं वो पवित्र माने जाते हैं क्योंकि वहां पर सन्यासियों का वास होता है, है ना। तो ऐसे सॉरी सन्यासियों यानी पवित्र आत्माओं का बोलना था मुझे, पवित्र आत्माओं का वास रहता है, इसलिए वो स्थान पवित्र हो जाता है। तीर्थम कुर्वन्ति तीर्थाणि, है ना। तीर्थों का महत्व कैसे बढ़ता है? जहां पर पवित्र लोग, पवित्र आत्माएं वास करती है, वो स्थल पवित्र हो जाता है। तो ऐसे पवित्र स्थान में हमको उस योगी को योगाभ्यास करने के लिए जाके रहना होता है। योगी को चाहिए कि इस पर दृढ़तापूर्वक बैठ जाए और मन, इंद्रियों तथा कर्मों को वश में करते हुए तथा मन को एक बिंदु पर स्थिर करके हृदय को शुद्ध करने के लिए योगाभ्यास करे। सारे ही आ, कठिन बातें हैं इसमें, है ना। तो prabhupada जी लिखते हैं, पवित्र स्थान तीर्थ स्थान का सूचक है। भारत में योगी तथा भक्त अपना घर त्याग कर प्रयाग, मथुरा, वृंदावन, ऋषिकेश तथा हरिद्वार जैसे पवित्र स्थानों में वास करते हैं और एकांत स्थान में योगाभ्यास करते हैं, जहां यमुना तथा गंगा जैसी नदियां प्रवाहित होती है। हाँ, लेकिन ऐसा करना सबके लिए पॉसिबल नहीं है, है ना। कौन जाकर के रह सकता है। उसके बदले कलयुग के लिए जो सर्वोत्तम उपाय दिया है, क्या दिया है? Hare नाम Hare नाम Hare नामैव केवलम कलौ नास्ति एव नास्ति एव नास्ति एव गतिर अन्यथा। तो सबसे आसान मार्ग है हमारा हरि नाम, तो वही क्यों ना किया जाए, है ना। ऐसे prabhupada जी बोलते हैं, वही करना हमारे लिए बहुत अच्छा है। तो फिर से हम जाते हैं, क्या कर रहे हैं ये योगी? एकांत स्थान में गए, पवित्र स्थान में गए, कुशाग्रास बिछाया और मृग की छाल बिछा दी, सब कुछ कर दिया, बैठ गए। अब उसको क्या करना है? समम काय शिरोग्रीवं धारयन् अचलं स्थिरः संप्रेक्ष्य नासिकाग्रं स्वं दिशश्चान् अवलोकयन् प्रशांतात्मा विगतभीर् ब्रह्मचारि व्रते स्थितः मनः संयम्य मच्चित्तो युक्त आसीत मत्परः। करना क्या है? योगाभ्यास करने वाले को चाहिए कि वह अपने शरीर, गर्दन तथा सिर को सीधा रखे और नाक के अगले सिरे पर दृष्टि लगाए। इस प्रकार वह अविचलित तथा दमित मन से भय रहित विषय जीवन से पूर्णतया मुक्त होकर अपने हृदय में मेरा चिंतन करे और मुझे ही चरम लक्ष्य बनाए। हम्म, सब ये करना है उसको कि नाक के सीध पर देखना है और पूरी तरह से मन का, मन को वश में रखना है, भय रहित रहना है, भय भी आने नहीं देना है, है ना। फिर विषय जीवन से तो पू-, पूरी तरह से मुक्ति चाहिए और ऐसे में फिर वो भगवान का ध्यान करे। ऐसे ये सारी क्रिया बताई है, है ना। अ, यहाँ पर दूसरे अ, अध्याय का एक श्लोक prabhupada जी ने, अ, उद्धृत किया है भगवत गीता का ही। विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्जं रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते, है ना। तो ये भगवान ने बताया है कि विषया विनिवर्तन्ते, हाँ, तो जहाँ अन्यों को विषय भोग से दूर करने के लिए बाध्य किया जाता है, वही भगवत भक्त भगवत रस का आस्वादन के कारण इंद्रिय तृप्ति से स्वतः ही विरक्त हो जाता है। हाँ, तो ये भक्त को छोड़कर अन्य किसी को इस अनुपम रस का ज्ञान नहीं होता। तो ये क्या करता है भक्त? भक्त अपने आप ही उसको हायर टेस्ट लगता है ना, भगवत प्राप्ति का हायर टेस्ट मिलता है, तो बाकी निचले जो विषय चीजें हैं, बातें हैं, इंद्रिय तृप्ति के साधन है, उसके प्रति वो अनासक्त हो जाता है। हाँ, तो वो बताया कि भक्त के लिए क्या भक्त का मार्ग, और अभी हम अष्टांग योग का मार्ग देख रहे हैं। तो योगी अभी तक क्या कर चुका है? एकांत स्थान में गया, सब कुछ किया उसने, बैठक अपने बिछा ली, कुशाग्रास मृगछाल, फिर बैठ गया, फिर नासिका पर ध्यान एकत्रित किया, पूरी तरह से मन को एकदम भय रहित भी कर लिया, मन को वश में कर लिया, सब कुछ किया। अभी क्या करना है? युञ्जन्नेवं सदात्मानं योगी नियतमानसः शांतिं निर्वाण परमां मत्संस्थाम अधिगच्छति। इस प्रकार शरीर, मन तथा कर्म में निरंतर संयम का अभ्यास करते हुए संयमित मन वाले योगी को इस भौतिक अस्तित्व की समा, समाप्ति पर भगवत धाम की प्राप्ति होती है। ठीक है, तो ये अष्टांग योग पद्धति अष्ट यानी आठ और अंग यानी उसके लिम्स यानी उसके अवयव, आठ प्रकार के अवयव से सिद्ध है ये अष्टांग योग, है ना। उसमें यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, है ना, ये ऐसे आठ अंग है इसके, और एक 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 स्टेप यहाँ पर बताई गई है। prabhupada जी ने भी उसको अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो हम आजकल के योग में क्या देखते हैं, केवल यम नियम थोड़े से आते हैं, यानी यम यानी एक्सटर्नल डिसिप्लिन, नियम यानी इंटरनल डिसिप्लिन, है ना, अंदरूनी हमारी समय से उठना, योग्य खाना खाना, ये वो सब थोड़ा नियम आते हैं, और यम यानी बाहरी डिसिप्लिन, ठीक है। फिर यम नियम आसन, योगासन करते हैं लोग बाग, प्राणायाम तक जाते हैं। प्राणायाम, प्राणायाम यानी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस बेसिकली, है ना। तो ब्रीद इन ब्रीद आउट, कितना कितना टाइम सब वो कुछ देखते हैं प्राणायाम के द्वारा। ये चार ही अंग अभी लोगों को मालूम है, लेकिन ये अष्ट अंग वाला योग, ये प्रॉपर योग है। हाँ, तो उसमें क्या है, आगे क्या है, प्रत्याहार यानी इंद्रिय विषयों से इन मन को खींच लिया, धारणा वहां पर स्थित स्थिर हो गए, फिर ध्यान, परमात्मा का ध्यान किया, और समाधि यानी परमात्मा से एक रूप हो गए। तो ये स्टेजेस तो बहुत डिफिकल्ट स्टेजेस है, है ना। बाकी बाहरी तो आदमी कर ले, लेकिन ये जो अंदर के प्रोसेसेस हैं, प्रत्याहार, ध्यान, धारणा और समाधि, ये बड़ी कठिन प्रोसेसेस है, तो उसका तो आजकल नामो निशान भी नहीं है, है ना। तो भ-, प्र-, प्र-, यहाँ पर भगवान बोल रहे हैं, इस प्रकार शरीर, मन तथा कर्म में निय-, निरंतर संयम का अभ्यास करते। ये कोई एक दिन का प्रोसेस नहीं है, निरंतर वर्षों वर्षों तक करना पड़ता है, तब कहीं जाकर वो मन संयमित हो जाता है। संयमित मन वाले योगी को इस भौतिक अस्तित्व की समाप्ति पर भगवत धाम की प्राप्ति हो जाती है। हम्म, तो इस प्रकार ये पूर्ण हो जाता है योग। हाँ, फिर योगी को क्या क्या करना है? नात्यश्नतस्तु योगोस्ति न चैकान्तमनश्नतः न चाति स्वप्नशीलस्य जाग्रतो नैव चार्जुन। हे अर्जुन, जो अधिक खाता है या बहुत कम खाता है, जो अधिक सोता है अथवा जो पर्याप्त नहीं सोता, उसके योगी बनने की कोई संभावना नहीं है। हाँ, ये नियमन करना पड़ता है पूरी तरह से, नियमित रूप से, अ, खाना पीना सोना सब कुछ, अ, योग्य प्रकार से, अ, करना होता है। फिर युक्ताहार विहारस्य युक्तचेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। जो खाने सोने आमोद प्रमोद तथा काम करने की आदतों में नियमित रहता है, वह योगाभ्यास द्वारा समस्त भौतिक क्लेशों को नष्ट कर सकता है। हम्म, इसमें कुछ भी ज्यादा कर दिया, कम कर दिया तो क्या हो जाता है, उसके योगाभ्यास की प्रगति रुक जाती है। हम्म, तो इस प्रकार उसको बहुत ही संयमित व्यवहार रखना पड़ता है। यदा विनियतं चित्तम आत्मन्येवावतिष्ठते निस्पृह सर्वकामेभ्यो युक्त इत्युच्यते तदा। जब योगी योगाभ्यास द्वारा अपने मानसिक कार्यकलापों को वश में कर लेता है और अध्यात्म में स्थित हो जाता है, अर्थात समस्त भौतिक इच्छाओं से रहित हो जाता है, तब वह योग में सुस्थिर कहलाता है। हम्म। तो सब यानी मन को उसने पूरी तरह से कंट्रोल में कर लिया। मानसिक कार्यकलापों, है ना, मानसिक कार्यकलाप कौन से कौन से होते हैं? कभी वो, अ, मन में ही सुखी अनुभव करता, कभी मन में ही अपने आप दुख निर्माण कर लेता है, मन में इच्छाएं जागृत हो जाती है, है ना, ये सारे कार्यकलाप मन में चलते रहते हैं। हम्म, तो, अ, इनको वश में कर लेता है वो योगाभ्यास के द्वारा और फिर अध्यात्म में अपने आप को स्थिर करता है। हाँ, तो फिर धीरे धीरे जब अध्यात्म में स्थिर हो जाता है तब उसकी भौतिक इच्छाएं कम कम होने लगती है, तब वो जाकर स्थिर हो गया ऐसे कहलाते हैं। हम्म।
यथा दीपो निवातस्थो नेंगते सोपमा स्मृता योगिनो यत चित्तस्य युञ्जतो योगमात्मनः। जिस प्रकार वायु रहित स्थान में दीपक हिलता डुलता नहीं, उसी तरह जिस योगी का मन वश में होता है वह आत्म तत्व के ध्यान में सदैव स्थिर रहता है। हम्म तो इस प्रकार उसकी अंतिम स्टेज आ गई समाधि की कि पूरी तरह से वो आत्म तत्व में स्थिर है। हम्म तो ये समाधि की स्टेज है, उसका मन विचलित नहीं होता। जैसे एक आ, हवा के बिना एक आध कमरा हो, वहां पर हमने कोई ज्योति जलाई, तब फिर कैसे वो ज्योति स्थिर रहती है। हवा के झोंके आते हैं तो उसको हिलाते रहते हैं, लेकिन जब वायु नहीं रहेगी तब वो स्थिर रहती है दीपक की लौ। वैसे ही उसका मन पूरी तरह से स्थिर रहता है। फिर क्या होता है? यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योग सेवया यत्र चैवात्मनात्मानं पश्यन्नात्मनि तुष्यति सुखम आत्यन्तिकं यत्तद् बुद्धिग्राह्यमतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलति तत्त्वतः। यं लब्ध्वा चापरं लाभं मन्यते नाधिकं ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते तं विद्या दुःख संयोगम वियोगम योग संजितम। अब सिद्धि की अवस्था में जिसे समाधि कहते हैं, मनुष्य का मन योगाभ्यास के द्वारा भौतिक मानसिक क्रियाओं से पूर्णतया संयमित हो जाता है, है ना। एक बार समाधि स्टेज पर पहुंच गए तो उसका बहुत मन पूरा संयमित हो गया। इस सिद्धि की विशेषता यह है कि मनुष्य शुद्ध मन से अपने को देख सकता है और अपने आप में आनंद उठा सकता है। उस आनंदमयी स्थिति में वह दिव्य इंद्रियों द्वारा असीम दिव्य सुख में स्थित रहता है। इस प्रकार स्थापित मनुष्य कभी सत्य से विपथ नहीं होता और इस सुख की प्राप्ति होने पर वह इससे बड़ा दूसरा कोई लाभ नहीं मानता। ऐसी स्थिति को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कठिनाई में भी विचलित नहीं होता। यह निस्संदेह भौतिक संसर्ग से उत्पन्न होने वाले समस्त दुखों से वास्तविक मुक्ति है। तो समाधि पर जब मनुष्य चला गया तब उसको ये सब लाभ प्राप्त होते हैं, है ना। कितने सारे लाभ है, उसको अपने आप में आनंद मिलता है, है ना। तो आनंदमय स्थिति में वो अपने दिव्य सुख में स्थित रहता है। इस प्रकार कभी वो सत्य से झुटलाता नहीं है, मतलब सत्य से दूर नहीं हटता है, परम सत्य में रहता है, है ना। और इस प्रकार उसको कोई दूसरा लाभ फिर नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसी स्थिति में वो कठिनाई से भी विचलित नहीं होता और फिर समस्त दुखों से वास्तविक मुक्ति मिल जाती है उसको। तो इतने सारे फायदे हो जाते हैं जब वो समाधि में स्थित होता है। लेकिन समाधि तक का रास्ता कैसा है, बड़ा ही कठिन है, है ना। फिर उसके बाद और उसकी विशेषताएं बताते हैं भगवान। सनिश्चयेन योक्तव्यो योगो निर्विण्ण चेतसा संकल्प प्रभवान कामांस त्यक्ता सर्वान् शेषतः मनसैवेन्द्रिय ग्रामं विनियम्य समन्ततः। मनुष्य को चाहिए कि संकल्प तथा श्रद्धा के साथ योगाभ्यास में लगे, है ना। जो अष्टांग योग पद्धति को अपनाने वाले हैं वो ऐसे वैसे नहीं अपना सकते, उनको संकल्प करना चाहिए कि मैं ये करके रहूंगा, है ना। संकल्प लेते हैं ना हम, तो संकल्प दृढ़ता से उसको जाना चाहिए, श्रद्धा से करना चाहिए वो, और पथ से विचलित ना हो। एक बार वो चालू किया तो उससे विचलित ना हो। उसे चाहिए कि मनोधर्म से उत्पन्न समस्त इच्छाओं को निरपवाद रूप से त्याग दे और इस प्रकार मन के द्वारा सभी ओर से इंद्रियों को वश में करे। मन के द्वारा इंद्रियों को वश में करे, ऐसे बता रहे हैं, है ना। फिर क्या होगा, ऐसे करने वाला व्यक्ति जो संकल्प पूर्वक इस योगाभ्यास में जुड़ गया, फिर उसको क्या हो जाता है, शनैः शनैरुपरमे बुद्ध्या धृति गृहीतया आत्मसंस्थं मनः कृत्वा न किंचिदपि चिंतयेत्। धीरे धीरे क्रमशः पूर्ण विश्व पूर्ण विश्वास पूर्वक बुद्धि के द्वारा समाधि में स्थित होना चाहिए और इस प्रकार मन को आत्मा में ही स्थित करना चाहिए तथा अन्य कुछ भी नहीं सोचना चाहिए। हाँ, तो ये सारे अष्टांग योग पद्धति के कार्यकलाप भगवान समझा रहे हैं arjun को और हमको भी। फिर क्या होता है, यतो यतो निश्चलति मनश्चंचलमस्थिरं ततस्ततो नियम्येतद् आत्मन्येव वशं नयेत्। मन अपनी चंचलता तथा अस्थिरता के कारण जहां कहीं भी विचरण करता हो, मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खींचे और अपने वश में लाए। हम्म, तो सब योगाभ्यास के लिए उसने योगी ने सब सामग्री वामग्री जुटा ली, एकांत स्थान में गए, सब कुछ कर लिया, बैठ भी गए, लेकिन मन इतना चंचल है कि वो कहीं भी भागता जाता है। तब उसको क्या करना है, योगी को क्या करना है, उसको वहां से खींच के लाना है और अपने वश में रखना है। फिर प्रशांत मनसं ह्येनं योगिनं सुखमुत्तमम् उपैति शांतरजसं ब्रह्मभूतम कल्मषम। जिस योगी का मन मुझ में स्थिर रहता है वह निश्चय ही दिव्य सुख की सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त करता है। वह रजोगुण से परे हो जाता है और परे हो जाता है, वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मक एकता को समझता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निवृत्त हो जाता है। तो मन को स्थिर करना है भगवान में, ये सारी क्रियाएं भगवान ने बताई है। युञ्जन्नेवं सदात्मानं योगी विगत कल्मषः सुखेन ब्रह्म संस्पर्शम अत्यंतम सुखम अश्नुते। इस प्रकार योगाभ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्मसंयमी योगी समस्त भौतिक कल्मष से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में परम सुख प्राप्त करता है। ठीक है, समाधि में गया तो परम सुख है, लेकिन तब तक क्या है, मन को कंट्रोल में रखना है, मन के द्वारा इंद्रियों को वश में करना है, है ना, फिर मन को परमात्मा में लगाना है। ये सारी क्रियाएं हैं। ठीक है, सर्वभूतस्थमात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि ईक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनः। वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको तथा मुझ में समस्त जीवों को देखता है। निस्संदेह स्वरूप सिद्ध व्यक्ति मुझ परमेश्वर को सर्वत्र देखता है। हम्म, तो ये, अ, फिर जब पूर्णता को प्राप्त हो गया तो वो सभी जीवों में भगवान देखता है, है ना, सभी के जीवों में परमात्मा का वास है और मुझ में समस्त जीवों को देखता है। ये यानी वो योगी ये भी समझ जाता है कि सारे ही जीव भगवान के अंश स्वरूप है। तो ये सब ज्ञान उसको कब हो जाता है, जब वो पूरी तरह से योग में स्थिर हो गया। हाँ, तो ऐसा स्वरूप सिद्ध व्यक्ति भगवान को सर्वत्र देखता है, निश्चित रूप से दिखता है, हर जीव में परमात्मा दिखता है, हर, अ, अचल चल सभी, अ, सृष्टि में वो भगवान का दर्शन कर सकता है, है ना। यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। जो मुझे सर्वत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है, उसके लिए न तो मैं कभी अदृश्य होता हूँ और न वह मेरे लिए अदृश्य होता है। हम्म, तो ऐसा योगी जो है वो सब, सब जगह पर मुझे देखता है और, अ, अ, उसके लिए मैं कभी भी अदृश्य नहीं हूँ, यानी, अ, अंतर्धान नहीं हूँ, मैं सभी जगह में उपस्थित उसको दिखता हूँ। ठीक है, तो वैसे ही मैं भी उसको देखता हूँ, है ना, ऐसे भगवान बोलते हैं। सर्वभूतस्थितं यो मां भजते कत्वमास्थितः सर्वथा वर्तमानोऽपि स योगी मयि वर्तते। जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन्न जानते हुए परमात्मा की भक्तिपूर्वक सेवा करता रहता है, वह हर प्रकार से मुझ में सदैव स्थित रहता है।
हम्म। आत्मौपम्येन सर्वत्र समं पश्यति योऽर्जुन सुखं वा यदि वा दुःखं स योगी परमो मतः। हे अर्जुन, वह पूर्ण योगी है जो अपनी तुलना में से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तथा दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। हाँ? जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तथा दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। यानी ये सुख और दुख जो है वो सब एक समान करते हुए वो पूर्ण योगी जो है वो अपनी तुलना यानी सब जीवों को अपने में समझता है, यानी एक समान समझता है। दूसरों के दुख से वो भी दुखी होता है और दूसरों के सुख से वो भी सुखी होता है। अपने दुख भी वो मतलब दूसरों के साथ शेयर कर सकता है, या ये कहिए कि एक समान भाव रखता है वो। सुख और दुख आप पराए, इसमें समभाव रख सकता है वो, है ना। अब ये सब अभी तक अष्टांग योग के बारे में भगवान ने बताया कि क्या-क्या करना होता है, उसके बाद वो क्या प्राप्त करता है, कैसा फील करता है, है ना, कैसे जगत में सबको देखता है, आप पर भाव कैसा रहता है उसका, है ना, और भगवान को वो कहाँ कहाँ महसूस करता है, देखता है। ये सब भगवान ने अभी तक अष्टांग योग के बारे में परिपूर्ण जानकारी दे दी। लेकिन अब अर्जुन का सवाल है, यहाँ पर अष्टांग योग में सबसे प्रधान कौन सा कार्य किया बताया है? मन को वश में करना। ठीक है, ये प्रधान कार्य बताया हुआ है, मन को वश में करना, फिर इंद्रिय निग्रह करना, मन को आ, कहीं भी विचलित ना होने देना, है ना, ये सब कार्य मन से केंद्रित है। उसके बाद वो बढ़ता है परमात्मा की ओर, मैंने एक्चुअल योग की ओर, परमात्मा से एकाकार होने की ओर। तो मन की क्रियाएं सबसे अधिक मतलब उसको महत्व दिया गया है अष्टांग योग में। ठीक है, अब अर्जुन की समस्या है। अर्जुन उवाच योऽयं योगस्त्वया प्रोक्तः साम्येन मधुसूदन एतस्याहं न पश्यामि चंचलत्वा स्थितिं स्थिराम। अर्जुन ने कहा, हे मधुसूदन, आपने जिस योग पद्धति का संक्षेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अव्यावहारिक तथा असहनीय है, क्योंकि मन चंचल तथा अस्थिर है। यानी ये जो अष्टांग योग पद्धति आपने बताई है, जिसमें मन की क्रियाएं प्रधान बताई है, अपने मन का निग्रह करना प्रधान बताया है, ये मेरे लिए इम्प्रैक्टिकल है।
अव्यवहारिक यानी मैं इसको व्यवहार में नहीं ला सकता, अव्यवहारिक लग रहा है मुझे, और असहनीय भी है, ये सहन करने योग्य भी नहीं है, क्योंकि कितने कष्ट है। एकांत स्थान में जाओ, ऐसे ऐसे बैठो, नासिका पर ध्यान केंद्रित करो, है ना, पोस्चर एकदम सीधा रहना चाहिए, और ऐसा करके इंद्रियों को वश में कर, पहले मन को वश में करो, एक, एक जगह स्थिर करो, इंद्रियों को उनके विषयों से अंदर खींच लो, है ना। सारी क्रियाएं जो है ये अव्यावहारिक तथा असहनीय है, क्योंकि मन तो बड़ा चंचल और अस्थिर है। अब जब arjun जैसा धनुर्धर, है ना, जिसका मन मन की एकाग्रता हमने देखी है, द्रोणाचार्य के जब शिष्य के रूप में वो गुरुकुल में रहते थे, तब हमने देखी है कि किस प्रकार उनको जब पक्षी की आंख में बाण मारने को बोला तो केवल पक्षी की आंख ही दिखती थी, तो कितनी एकाग्रता थी, है ना। तो ये एकाग्र बुद्धि वाले arjun जब बोल रहे हैं ये सब कठिन है, और क्योंकि मन चंचल और अस्थिर है, है ना, तब हम लोगों की क्या कहने हैं ना। <laughs> फिर आगे arjun बोलते हैं, चंचलम हि मनः Krishna प्रमाथि बलवदृढ़म तस्याहं निग्रहं मन्ये वायोरिव सुदुष्करम। हे Krishna, चूंकि मन चंचल यानी अस्थिर है, उच्छृंखल, हठीला तथा अत्यंत बलवान है, अतः मुझे इसे वश में करना वायु को वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है। आज थोड़ा सा लेट होने वाले हैं क्योंकि अभी तेरह चौदह श्लोक बचे हैं, आधे में भी छोड़ देंगे तो कल के लिए बहुत कम बचेंगे, इसलिए आज थोड़ा सा लेट बैठकर हम ये पूरा कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए थोड़ा आनंद आएगा अभी। ये चंचलम ही मन Krishna, ये कितना सुंदर वर्णन है अपने मन का। हम अपने मन पर भी ये लगा के देख सकते हैं कि मन चंचल है, उच्छृंखल है, है ना। उच्छृंखल यानी बस यहाँ वहां भागने वाला, हठीला है, बड़ा जिद्दी है और बड़ा ताकत वाला भी है, बलवान है। तो इसको वश में करना जो है, arjun बोल रहे हैं वायु को वश में एक बार कर लूंगा मैं, लेकिन इस मन को वश में करना बहुत कठिन है, ठीक है। तो prabhupada जी बोलते हैं मन इतना बलवान तथा दुराग्रही है कि कभी-कभी यह बुद्धि का उल्लंघन कर देता है, यद्यपि उसे बुद्धि के अधीन माना जाता है, है ना। इंद्रियाणि मनोबुद्धिर, यानी एक एक लेवल बताइए दूसरे इसमें सबसे नीचे है भौतिक पदार्थ, जड़ पदार्थ, उससे ऊपर है इंद्रिया, उससे ऊपर है मन, उससे ऊपर है बुद्धि, उससे ऊपर है आत्मा। ये हायरार्की बताई है दूसरे अध्याय में। लेकिन मन ऐसा है कि ये अपने बॉस को भी तकलीफ दे देता है। <laughs> है ना, उनका बॉस कौन है? मन का बॉस बुद्धि होनी चाहिए, लेकिन बॉस को भी वो परास्त कर देता है कई बार। तो ऐसा ये मन है, है ना, बुद्धि के अधीन माना जाता है, लेकिन बुद्धि का भी वो उल्लंघन कर देता है कई बार। तो इस व्यवहार जगत में जहाँ मनुष्य को अनेक विरोधी तत्वों से संघर्ष करना होता है, उसके लिए मन को वश में कर पाना अत्यंत कठिन है। हाँ, तो कृत्रिम रूप से मनुष्य अपने मित्र तथा शत्रु दोनों के प्रति मानसिक संतुलन स्थापित कर सकता है, कृत्रिम रूप से, है ना, बाहरी दिखावे के लिए, किंतु अंतिम रूप में कोई भी संसारी पुरुष ऐसा नहीं कर पाता, क्योंकि ऐसा कर पाना वेगवान वायु को वश में करने से भी अधिक कठिन है। हाँ, तो इसलिए मन को वश में करना तो कठिन है, इसलिए ये अष्टांग योग पद्धति जो आपने बताई है ये बड़ी कठिन है। ठीक है, तो इस प्रकार भगवान को बोल रहे हैं arjun, तो भगवान भी मान लेते हैं, हाँ तुम जो बोल रहे हो वो ठीक है arjun, है ना। श्री भगवानुवाच असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। क्या बोल रहे हैं भगवान श्री krishna ने कहा, हे महाबाहु कुंती पुत्र, निस्संदेह चंचल मन को वश में करना अत्यंत कठिन है, किंतु उपयुक्त अभ्यास द्वारा तथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। तो krishna मान गए कि हाँ ये बराबर बोल रहे हो तुम कि इसको मन को कंट्रोल कर पाना बहुत कठिन है, लेकिन है मार्ग। मार्ग कौन से हैं? उपयुक्त अभ्यास, practice makes a man perfect, है ना। तो उपयुक्त अभ्यास द्वारा और विरक्ति द्वारा अनासक्त हो जाना भौतिक जगत के प्रति, उसके द्वारा ये संभव है। ठीक है, फिर आगे यहाँ पर हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। arjun द्वारा व्यक्त इस हठीले मन को वश में करने की कठिनाई को भगवान स्वीकार करते हैं, किंतु साथ ही वे सुझाते हैं कि अभ्यास तथा वैराग्य द्वारा यह संभव है। यह अभ्यास क्या है? वर्तमान युग में तीर्थवास, परमात्मा का ध्यान, मन तथा इंद्रियों का निग्रह, ब्रह्मचर्य पालन, एकांतवास आदि कठोर विधि विधानों का पालन कर पाना संभव नहीं है, किंतु krishna भावनामृत के अभ्यास से मनुष्य भगवान की नवधा भक्ति का आचरण करता है। ऐसी भक्ति का प्रथम अंग है krishna के विषय में श्रवण करना। नवधा भक्ति कौन सी कौन सी है? क्या है नव स्टेजेस? पहले है श्रवणम, सुनना, है ना, भगवान के बारे में सुनना। फिर कीर्तनम, भगवान के बारे में बोलना, हाँ, कीर्तन करना, भगवान का नाम लेना, ये सब कीर्तन में आते हैं। फिर विष्णु स्मरणम, विष्णु का स्मरण करना। फिर श्रवणम, कीर्तनम, स्मरणम, अर्चनम, भगवान की पूजा करना, वंदनम, नमस्कार करना, हाँ, फिर अर्चनम, वंदनम, फिर क्या है, एक मिनट, श्रवणम, कीर्तनम, स्मरणम, अर्चनम, पाद पाद सेवनम, उसके बाद उनकी सेवा करना, हाँ, पाद सेवनम, फिर दास्यम, भगवान के दास बनना, भगवान के जो इच्छा हो वो ही करना, दास्य, फिर साख्य, साख्य यानी भगवान से मैत्री करना, और फिर आत्मनिवेदनम, पूर्णतः शरण जाना, पूर्णतः शरण जाना। तो ये नवधा भक्ति के मार्ग है। तो इसमें से एक या एक से अनेक कितने भी मार्गों का अवलंबन करके हम ये भक्ति में अंतिम स्टेज तक जा सकते हैं। लेकिन सबसे पहली स्टेज कौन सी है? बिगिनिंग, हाँ, श्रवणम, है ना, सुनना, भगवान के बारे में सुनना, ये एक बिल्कुल अनिवार्य घटक है भक्ति का, ठीक है। तो ये जब भक्ति के माध्यम से हम जाते हैं तो विरक्ति तो अपने आप आ जाती है, धीरे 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 मन में विरक्ति अपने आप आ जाती है, ठीक है। तो यही prabhupada जी बता रहे हैं कि यहाँ पर जो उपयुक्त अभ्यास और विरक्ति बोला है, ये कठिन प्रोसेस है। अगर हम बाह्य रूप से उसको करना जाए तो जान बिल्कुल कठिनाई से, नहीं मुझे विरक्त होना है ऐसा बोल के विरक्ति आना बिल्कुल कठिन है, है? लेकिन जब हम krishna भावनामृत में लगते हैं, भक्ति में सेवा में कार्य करते हैं नवधा भक्ति के माध्यम से, तब यह विरक्ति अपने आप आ जाती है, बहुत आसानी से आ जाती है, ठीक है ना। असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मतिः वश्यात्मना तु यतता शक्यो वाप्तुमपायतः। जिसका मन उच्छृंखल है उसके लिए आत्म साक्षात्कार कठिन कार्य है, है ना। किंतु जिसका मन संयमित है और जो समुचित उपाय करता है उसकी सफलता ध्रुव है, ऐसा मेरा मत है, ठीक है। तो मन जिसका चंचल है उसको तो कठिन है ये सब बातें, लेकिन अगर मन वश में है थोड़ा बहुत, है ना, तो फिर वो इसमें अष्टांग योग में सफलता पा सकता है, ऐसा मत है। लेकिन अष्टांग योग का और एक दुष्परिणाम क्या है कि वो बाहरी इंद्रिय विषयों से, मतलब मन को कंट्रोल में लाना, पूरी तरह वश में लाना कठिन है। तो बीच बीच में वो जब वो करता है, रिवोल्ट करता है मन, तब उस योगी का पतन हो जाता है, मतलब कहीं ना कहीं वो नीच, निचले स्तर पर आ जाता है, फिर उसको वापस प्रयास करके ऊपर जाना होता है।
भक्ति में ये नहीं होता, भक्ति में पतन नहीं होता। कैसे भी कार्य करते रहो, धीरे धीरे नियमित रूप से कार्य करते रहो, उसमें पतन नहीं होता और भक्ति का कभी ह्रास भी नहीं होता। चाहे ये शरीर छूट भी जाए, फिर भी अगले शरीर में भी वो भक्ति के जो फायदे हुए हैं हमको, वो निरंतर हम उतनी स्टेज से आगे बढ़ेंगे, है ना, उसमें ह्रास नहीं होता। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि आत्म साक्षात्कार के लिए, यानी जो हम अभी अष्टांग योग के बारे में पढ़ रहे हैं कि मन अगर संयमित है तो वो इसमें जा सकता है अष्टांग योग में, लेकिन जिसका मन संयमित नहीं है उसके लिए ये कठिन कार्य है। <clears throat> फिर अर्जुन उवाच अयति श्रद्धयोपेतो योगाचलित मानसः अप्राप्य योग संसिद्धिं काम गतिम Krishna गच्छति। अर्जुन ने कहा, हे Krishna, उस असफल योगी की गति क्या है जो प्रारंभ में श्रद्धा पूर्वक आत्म साक्षात्कार की विधि ग्रहण करता है, किंतु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है और योग सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाता। हम्म तो यहाँ पर हम prabhupada जी का तात्पर्य पढ़ेंगे। भगवत गीता में आत्म साक्षात्कार या योग मार्ग का वर्णन है। आत्म साक्षात्कार मूलभूत आत्म साक्षात्कार का मूलभूत नियम यह है कि जीवात्मा यह भौतिक शरीर नहीं है, अपितु इससे भिन्न है और उसका सुख शाश्वत जीवन आनंद तथा ज्ञान में निहित है, है ना। शाश्वत जीवन यानी सत्य, चित्त यानी चित्त यानी ज्ञान और आनंद तथा यानी आनंद, यानी सच्चित आनंद स्वरूप उसका स्वरूप है, है ना। उसका स्वरूप कैसा है? सच्चित आनंद स्वरूप। हाँ, ये शरीर तथा मन दोनों से परे हैं। आत्म साक्षात्कार की खोज ज्ञान द्वारा की जाती है। इसके लिए अष्टांग विधि या भक्ति योग का अभ्यास करना होता है। इनमें से प्रत्येक विधि में जीव को अपनी स्वाभाविक स्थिति यानी भगवान से उसके अपने संबंध तथा उन कार्यों की अनुभूति प्राप्त करनी होती है जिसके द्वारा वह टूटी हुई श्रृंखला को जोड़ सके और Krishna भावनामृत की सर्वोच्च सिद्धि अवस्था प्राप्त कर सके। हाँ, इन तीनों विधियों में से किसी एक का भी पालन करके मनुष्य देर सवेर अपने चरम लक्ष्य को प्राप्त करता है। इन तीनों में से कोई भी एक विधि ले लो तो उसमें धीरे धीरे करके मनुष्य सक्सेस पा सकता है, किंतु भक्ति मार्ग बड़ा ही सुखपूर्वक हम उनका अवलंबन कर सकते हैं और हमको सबसे आसानी से भगवत प्राप्ति हो सकती है।
फिर कच्चिन्नो भय विभ्रष्ट छिन्नाभ्रमिव नश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढ़ो ब्रह्मण पथि। हे महाबाहो krishna, क्या ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग से भ्रष्ट ऐसा व्यक्ति आध्यात्मिक तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से च्युत नहीं होता और छिन्न भिन्न बादल की भांति विनष्ट नहीं हो जाता, जिसके फलस्वरूप उसके लिए किसी लोक में कोई स्थान नहीं रहता, है ना। तो arjun को ऐसी समस्या आई है कि अगर हम ये मार्ग पर चले, योगाभ्यास के मार्ग पर या भक्ति के मार्ग पर चले और फिर हमारा वो पतन हो जाए, तब फिर क्या होता है, है ना। <clears throat> तो एतन्मे संशयं krishna छेतुर्मर्हस्य शेषतः त्वदन्यः संशयस्यास्य छेत्ता नह्युपपद्यते। हे krishna, यही मेरा संदेह है और मैं आपसे इसे पूर्णतया दूर करने की प्रार्थना कर रहा हूँ। आपके अतिरिक्त अन्य कोई ऐसा नहीं है जो इस संदेह को नष्ट कर सके, है ना। यानी जो, जो योगी कार्य कर रहा है लेकिन भौतिकता के कारण उसका, अ, उसमें बाधा आ जाए तो उसको क्या परिणाम मिलता है, इसके बारे में arjun के सवाल है। तो अब भगवान उत्तर देंगे। श्री भगवानुवाच पार्थ नैवेह नामुत्र विनाशस्तस्य विद्यते न हि कल्याणकृत् कश्चित् दुर्गतिं तात गच्छति। भगवान ने कहा, हे पृथा पुत्र, कल्याण कार्यों में निरत योगी का न तो इस लोक में और न परलोक में ही विनाश होता है। हे मित्र, भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता। हम्म, आजकल हमको ये सेंटेंस पर बिल्कुल विश्वास नहीं रहा है ना। हमारे जो अनुभव आ रहे हैं या भौतिक जगत में जो कार्यकलाप हो रहे हैं उसके कारण सभी लोगों का विश्वास ये भगवान के स्टेटमेंट पर से उठता जा रहा है। लेकिन ये भगवान ने बोला है, ये परम सत्य होना ही चाहिए। इसलिए जो टेम्पररी हमको ऐसा लगता है कि अरे भलाई पर बुराई विजय पा रही है, ये नहीं हो सकता, ये भगवान ने बोला है। तो इस पर हमने दृढ़ निश-, मतलब, अ, दृढ़ता से इस पर विश्वास करना चाहिए। ये भगवान ने बोला है कि भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता। हम्म, तो ये क्या बोल रहे हैं कि कल्याण कार्यों में निरत योगी का न तो इस लोक में न परलोक में ही विनाश होता है। हम्म, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं।
प्राप्य पुण्यकृतान लोकान उषित्वा शाश्वती समः शुचीनां श्रीमतां गेहे योगभ्रष्टोऽभिजायते। असफल योगी पवित्र आत्माओं के लोकों में अनेकानेक वर्षों तक भोग करने के बाद या तो सदाचारी पुरुषों के परिवार में या धनवानों के कुल में जन्म लेता है। यानी कोई भी मार्ग आप अपना लो परमेश्वर प्राप्ति का, दो तीन मार्ग है, है ना, तीन चार मार्ग है परमेश्वर प्राप्ति के लिए, कोई भी मार्ग अपना लो, भगवान क्या बोलते हैं, वो असफल भी रहे तब भी उनको क्या मिलता है, पहले तो वे पवित्र आत्माओं के लोकों में वास करते हैं, यानी पुण्य उन्होंने अर्जित तो कर लिया है, तो पुण्य अर्जित करने के कारण उनको स्वर्ग लोकों में स्थान मिलता है, उच्च लोकों में स्थान मिलता है। वहां पर अनेक साधन होते हैं इंद्रिय तृप्ति के, सुख प्राप्त करने के, वहां पर बहुत सारे वर्षों तक वो भोग करता है और फिर मृत्युलोक में आता है। लेकिन मृत्युलोक में भी फिर क्या गारंटेड है कि उसको अच्छे परिवार में, सदाचारी पुरुषों के परिवार में या फिर धनवानों के परिवार में वो जन्म लेता है। यानी मनुष्य जन्म तो मिलता ही है, उसके बाद या तो धनवान या तो सदाचारी पुरुषों के घर में उसको जन्म मिलेगा। ठीक है। अथवा योगिनामेव कुले भवति धीमताम एतद्धि दुर्लभतरम लोके जन्म यदि दृशम। अथवा यदि दीर्घ काल तक योग करने के बाद असफल रहते रहे तो वह ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है जो अति बुद्धिमान है। निश्चय ही इस संसार में ऐसा जन्म दुर्लभ है। ठीक है, तो फायदा ही है, कोई भी भगवत प्राप्ति के लिए कोई भी मार्ग अपना लो, उसमें नुकसान कभी भी नहीं है। ये बता रहे हैं कि अगर थोड़े समय के थोड़े समय उसने थोड़ी ही प्रगति की है योगाभ्यास में, तब वो कई वर्षों तक सुख अनुभव करेगा उच्च लोकों में और फिर सदाचारी पुरुष या धनवान पुरुषों के घर में जन्म लेगा। या फिर उसने बहुत ज्यादा प्रगति कर ली है तब फिर योगियों के ही कुल में उसका जन्म होगा। क्यों? क्योंकि वहीं से उसकी और अधिक उन्नति हो जाए, है ना। तो इसके लिए भगवान ये सहूलियतें देते हैं। तत्र तं बुद्धि संयोगम लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नंदन। हे कुरुनंदन, ऐसा जन्म पाकर वह अपने पूर्व जन्म की दैवी चेतना को पुनः प्राप्त करता है और पूर्ण सफलता प्राप्त करने के उद्देश्य से वह आगे उन्नति करने का प्रयास करता है। भगवान देखो कितने मन से चाहते हैं कि हम सारे ही बद्ध जीव उनके परम धाम में आ जाए, है ना। इसलिए इतने सारे वो देते हैं, डिस्काउंट्स दे रहे हैं, फायदे दे रहे हैं, है ना, कि थोड़ा सा ही तुम मेरी जगह, मेरी तरफ आने की कोशिश करो, मैं इतनी सहूलियतें देता हूं तुमको, है ना। तो इस प्रकार क्यों देते हैं कि और वो उन्नति करे और फिर अल्टीमेटली परम धाम को प्राप्त करें, है ना। पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते ह्यवशोऽपि सः जिज्ञासुरपि योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते। अपने पूर्व जन्म की दैवी चेतना से वह न, न चाहते हुए भी स्वतः ही योग के नियमों की ओर आकर्षित होता है, है ना। हम देखते हैं कई बच्चे बचपन से ही पता नहीं कैसे तो योगाभ्यास की ओर आकर्षित होते हैं, या फिर आध्यात्मिक इसके लिए भगवत गीता के लिए उन-, उनको आकर्षण रहता है, भागवतम के लिए आकर्षण रहता है, भगवान के विग्रहों के प्रति आकर्षण रहता है। तो ये क्यों रहता है? क्योंकि पूर्व जन्म का वो पूर्व जन्म में उन्होंने अभ्यास किया है, वो यहाँ पर आकर फिर से चालू हो जाता है, है ना। और ऐसा जिज्ञासु योगी शास्त्रों के अनुष्ठानों से परे स्थित होता है। हम्म, तो, अ, उसको फिर वो सारे अनुष्ठान करने की जरूरत नहीं है ना। यहाँ पर एक बहुत सुंदर श्लोक आता है श्रीमद् भागवत का। अ, श्रीमद् भागवत में उन्नत योगियों द्वारा वैदिक अनुष्ठानों के प्रति अवहेलना की व्याख्या इस प्रकार की गई है। अहो बत श्वपच्युतो गरीयान यज्जिह्वाग्रे वर्तते नाम तुभ्यं ते पुस्तपस्ते जुहुः सस्नुरार्यार बहुर ब्रह्मानुचूर्णाम गृणन्ति एते। हे भगवान, जो लोग आपके पवित्र नाम का जप करते हैं वे चांडालों के परिवारों में जन्म लेकर भी आध्यात्मिक जीवन में अत्याधिक प्रगत होते हैं। ऐसे जपकर्ता निस्संदेह सभी प्रकार के तप और यज्ञ कर चुके होते हैं, तीर्थ स्थानों में स्नान कर चुके होते हैं और समस्त शास्त्रों का भी अध्ययन कर चुके होते हैं। यानी पूर्व जन्मों में ये सब कर चुके होते हैं, तब कहीं इस जन्म में अपने आप ही वे, अ, अ, इसमें आकर्षित हो जाते हैं, पवित्र नाम के प्रति आकर्षित होते हैं, यानी आध्यात्मिक जीवन के प्रति आकर्षित होते हैं। ठीक है। प्रयत्नादतमानस्तु योगी संशुद्ध किल्बिषः अनेक जन्म संसिद्धस् ततो याति पराम गतिम। और जब योगी समस्त कल्मष से शुद्ध होकर सच्ची निष्ठा से आगे प्रगति करने का प्रयास करता है तो अंततो गत्वा अनेकानेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धि लाभ करके वह परम गंतव्य को प्राप्त करता है। हम्म। तो जब योगी समस्त किल्मष से यानी सब बुराइयों से वो शुद्ध हो गया, हाँ, और प्रगति करता है, बहुत निष्ठापूर्वक प्रगति करता है, तो बहुत बहुत जन्मों के बाद वो परम गंतव्य को प्राप्त करता है, अर्थात परम धाम को प्राप्त करता है। हम्म।
तपस्विभ्योऽधिको योगी ज्ञानिभ्योऽपि मतोऽधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्माद् योगी भवार्जुन। योगी पुरुष तपस्वी से, ज्ञानी से तथा सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतः हे अर्जुन, तुम सभी प्रकार से योगी बनो। हाँ, तो ये छठवें अध्याय का उनका भगवान का अंतिम उपदेश है अर्जुन के लिए, है ना। तो यहाँ पर हम यानी क्या बोल रहे हैं भगवान कि तुम सभी प्रकार से योगी बनो, क्योंकि योगी इन सबसे भी बढ़कर होता है। तपस्वी, ज्ञानी, सकाम कर्मी, इन सभी प्रकार के कर्मियों से वो बढ़कर होता है योगी, इसलिए तुम योगी बनो। तो तात्पर्य में श्री prabhupada बोलते हैं, जब हम योग का नाम लेते हैं तो हम अपनी चेतना को परम सत्य के साथ जोड़ने की बात करते हैं, है ना। योग यानी जोड़ना, है ना। किसके साथ जोड़ना? परमेश्वर के साथ अपने आप को जोड़ना है। विविध अभ्यासकर्ता इस पद्धति को ग्रहण की गई विशेष विधि के अनुसार विभिन्न नामों से पुकारते हैं। हाँ, तो अलग-अलग नाम नाम है योग, योग के लिए भी, है ना। जब यह योग पद्धति सकाम कर्मों से मुख्यतः संबंधित होती है तो कर्म योग कहलाती है। जब यह चिंतन से संबंधित होती है तो ज्ञान योग कहलाती है। और जब यह भगवान की भक्ति से संबंधित होती है तो भक्ति योग कहलाती है। ठीक है, तीन प्रकार से ये बताया है। जब कर्म योग से ये विधि है तब कर्म योग कहलाती है। जब चिंतन ज्ञान के माध्यम से है तो ज्ञान योग, और जब भक्ति के माध्यम से है तो भक्ति योग। भक्ति योग या krishna भावनामृत समस्त योगों की परम सिद्धि है, जैसा कि अगले श्लोक में बताया जाएगा। भगवान बताएंगे कि ये सब तो ठीक है, है ना, लेकिन फिर भी योगी योगियों में भी कौन सर्वश्रेष्ठ है ये भी बताएंगे भगवान अभी। हाँ, तो भक्ति योग या krishna भावनामृत समस्त योगों की परम सिद्धि है, जैसा कि अगले श्लोक में बताया जाएगा। भगवान ने यहाँ पर योग की श्रेष्ठता की पुष्टि की है, किंतु उन्होंने इसका उल्लेख नहीं किया कि यह भक्ति योग से श्रेष्ठ है। भक्ति योग पूर्ण आत्मज्ञान है, अतः इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। आत्मज्ञान के बिना तपस्या अपूर्ण है। परमेश्वर के प्रति समर्पित हुए बिना ज्ञान योग भी अपूर्ण है। सकाम कर्म भी krishna भावनामृत के बिना समय का अपव्यय है। अतः यहाँ पर योग का सर्वाधिक प्रशंसित रूप भक्ति योग है और इसकी अधिक व्याख्या अगले श्लोक में की गई है। बहुत सुंदरता से देखिए, एकदम इतना छोटा तात्पर्य है लेकिन कितना आ, आ, मतलब का है, है ना। तो इसमें सब कुछ बताया है कि ज्ञान योग क्या है, वो भी अपूर्ण है, है ना, भक्ति के बिना, है ना, परमेश्वर के प्रति समर्पण के बिना। सकाम कर्म भी अपूर्ण है जब तक वो भक्ति से नहीं लगा है, है ना, भक्ति से नहीं जुड़ा है। तो इस प्रकार सब कुछ अपूर्ण है भक्ति के बिना। और ये भगवान स्वयं बता रहे हैं ये आखिरी श्लोक में, योगिनामपि सर्वेषां मद्गतेनान्तरात्मना श्रद्धावान भजते यो मां समे युक्ततमो मतः। और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत श्रद्धापूर्वक मेरे परायण है, अपने अंतःकरण में मेरे विषय में सोचता है और मेरी दिव्य प्रेमा भक्ति करता है, वह योग में मुझसे परम अंतरंग रूप से युक्त रहता है और सबों में सर्वोच्च है, यही मेरा मत है। अब इससे स्पष्ट अभी और क्या चाहिए कि हम भक्ति योग को जो सर्वश्रेष्ठ बोलते हैं, इससे और क्या बड़ा स्टेटमेंट चाहिए भगवान से, है ना। योगी नाम अपि सर्वेषां मद्गतेनांतरात्मना श्रद्धावान भजते यो माम समे युक्त तमो मतः। हाँ, समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत श्रद्धा पूर्वक मेरे परायण है और जो मेरे ही विषय में सोचता है, दिव्य प्रेमा भक्ति करता है, मेरे से अंतरंग रूप से युक्त रहता है, सबों में वही सर्वोच्च है। ठीक है, तो ये भजते शब्द महत्वपूर्ण है। भजते भज धातु से है, इसका अर्थ है सेवा करना। तो सेवा करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भगवान की भक्ति यानी भक्तिमय सेवा, और यही योग की परम सिद्ध अवस्था है, ऐसे भगवान स्वयं बोल रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा कर्म योग से प्रधान सारे ही अध्याय खत्म हो गए। कल से हम भक्ति योग देखने वाले हैं। हम्म, तो यहाँ पर ये छठा अध्याय खत्म होता है। किसी को कुछ प्रश्न पूछना है तो पूछ सकते हैं। Hare Krishna, Hare Krishna. किसी को कुछ प्रश्न है?
माता जी दंडवत प्रणाम। हम लोग उसी में लीन हो जाते हैं माता जी, इसलिए जवाब नहीं दे पाते हैं।
<laughs> Hare Krishna जी। तो आ, किसी का हैंड रेज्ड नहीं है अभी तक। किसी को कुछ पूछना है जरूर पूछिए, कुछ इंटरेक्शन होता है अच्छा है, मेरा भी क्लैरिफिकेशन होते जाता है आपके प्रश्नों के माध्यम से, मुझे भी फायदा है, है ना।
जी
तो इसलिए जी जी।
जी माता
हम्म, किसी का कुछ प्रश्न नहीं है ऐसा लगता है। आ, सब लोग क्विज कर रहे हैं ना, लेवल टू के क्विज कर रहे हैं ना?
इसमें
Hare Krishna
यस माता जी कर
कर रहे हैं ना? हम्म, हम्म।
जी कर रहे हैं।
जी जी, धन्यवाद। तो चलिए, आनंद आ रहा है लेवल टू में नीता माता जी?
जी माता जी, अच्छी तरह से धीरे धीरे और समझ।
जी माता।
जी, हमको थोड़ा फास्ट
माता जी, लेकिन क्या होता है कि कभी कभी ना कुछ प्रश्न गलत हो रहे हैं, तो क्या उसको फिर से पूरे को रिवाइज करना है कि उसको वहीं छोड़ना है? चेक तो कर लेते कि हमने कहाँ गलती की।
चेक कर लेते ना।
हाँ।
हाँ क्षमा माता जी आप जवाब दें जरा।
माता जी ये आपके ऊपर है कि आप उस क्विज को दोबारा करना चाहते हैं तो आप दोबारा कर सकते हैं या फिर उसको ऐसे ही कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको रिजल्ट तो ऑन स्क्रीन आ ही जाता है कि आपने कहाँ गलती की है कहाँ नहीं की है।
जी माता।
तो अगर आपको लगता है कि मुझे हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है तो आप उसको इसको दोबारा भी कर सकते हैं।
हाँ। जी माता जी।
यानी आप, हाँ।
इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है माता जी, नंबर ऑफ अटेम्प्ट आप दे सकते हो।
जी।
माता जी उसमें रहता है माता जी, उसे बगल में दबाएंगे तो उसका आंसर मिल जाता है।
हाँ, वो आंसर जब आप क्विज कंप्लीट कर देते हैं ना तो सारे क्वेश्चंस आपने क्या किया और कहाँ पे क्या गलती हुई वो सारा कुछ शो हो जाता है विद
है।
तो आप फिर से कर सकती हैं सही से।
डिस्क्रिप्शन। हाँ हाँ, विद डिस्क्रिप्शन आता है कि आप पढ़ भी सकते हैं उसको कि कहाँ पे क्या चीज पूछी गई थी और उसका आंसर कहाँ पे भगवत गीता में कहाँ पे दे रखा है, वो सारा कुछ उसमें लिखा होता है।
जी मा- जी। जी जी माता जी, वो है वहां पे।
जी, Hare Krishna.
Krishna माता जी।
Hare Krishna. चलिए तो फिर किसी के प्रश्न नहीं हो तो हम यहीं पर अ, खत्म करते हैं आज का सत्र। ठीक है जी।
जी माता जी।
वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रीला prabhupada की जय। Hare Krishna. Hare Krishna सभी को।
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna माता
Hare
Hare Krishna.
प्रणाम। Hare Krishna सभी वैष्णव भक्तों को।
प्रणाम।
Hare Krishna.